Welcome back to Bioversity. Nalanda open university का जो एग्ज़ाम है B.Sc Part-II के लिए, खासकर मैं यहाँ पे botany के बारे में बात करने के लिए आया हूँ। उसका एग्ज़ाम एक्चुअली Part-II का एग्ज़ाम तीन तारीख से ही शुरू है, लेकिन जो botany Part-II का एग्ज़ाम है वो शुरू होने वाला है नौ तारीख को। आपका एग्ज़ाम जो है वो नौ तारीख को है, दस तारीख को है और तेरह तारीख को है। ये तो कंपलसरी सब्जेक्ट है सबके लिए। ऑनर्स पेपर नौ तारीख को है और दस तारीख को है। और फिर रेगुलर बेसिस पे जो है आपका सब्सिडरी का पेपर भी है, जिनका जो सब्सिडरी है वो उस पर अपना फोकस करेंगे। तो हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं कि क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो एग्जाम से पहले आपको एटलीस्ट पढ़ लेना चाहिए, मतलब आप उसको छोड़कर नहीं जा सकते, वो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उससे क्वेश्चन आने वाला है। तो Part-II में दो पेपर हैं, ऑनर्स का मेन पेपर, एक पेपर थर्ड है आपका और दूसरा पेपर फोर। थर्ड पेपर में क्या है, Microbiology, Plant Pathology और embryology, anatomy, cell biology and economic botany, ये आपका पेपर फोर है। तो Economic Botany में आपको ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, इसमें आपको हर तरह के प्लांट का साइंटिफिक बॉटनिकल नेम याद रखना है। कौन सा प्लांट टिम्बर देता है, कौन सा प्लांट को हम लोग स्पाइस के लिए यूज़ करते हैं, तो अलग-अलग तरह के प्लांट, कौन सा क्रॉप प्लांट्स हैं, तो इस तरह के प्लांट का लिस्ट दिया हुआ है। आप बस अगर उस लिस्ट को मेमोराइज कर लें, याद कर लें, तो Economic Botany में ज़्यादातर क्वेश्चन को आप डील कर पाएंगे। अब बात रहा Microbiology Anatomy का, तो मेरे पास सिलेबस है और क्वेश्चन भी है, तो मैं कुछ टॉपिक बता देता हूँ कि किस-किस टॉपिक को इम्पोर्टेंट देना चाहिए और कौन सा टॉपिक आपको पढ़ लेना चाहिए। समय कम होने के कारण मैं इस पीपीटी को, अ, कंप्लीट नहीं कर पाया हूँ। मैं चाहता था यहीं पे लिख दूँ, लेकिन मैं डिले भी नहीं करना चाहता था क्योंकि एग्ज़ाम भी काफ़ी नज़दीक है, अब डिले करने का कोई मतलब नहीं है, इसलिए मैं इसको बोल दे रहा हूँ, आप उसको नोट कर लीजिए। पेपर थर्ड में ग्रुप ए से हम लोग शुरू करते हैं, Microbiology से। सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक है उसमें वो ये है कि आपको पढ़ना है structure, ultra structure of the bacteriophage और उसका रिप्रोडक्शन, कैसे उसका स्ट्रक्चर होता है और कैसे उसका रिप्रोडक्शन होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस साल के लिए। दूसरा आपको पढ़ लेना है बैक्टीरिया और फंगस। तो बैक्टीरिया और फंगस में पढ़ना क्या है कि बैक्टीरिया और फंगस में रिप्रोडक्शन कैसे होता है, दोनों का पढ़ लेना है। फंगस का भी पढ़ना है कि रिप्रोडक्शन कैसे होता है, बैक्टीरिया में भी रिप्रोडक्शन कैसे होता है और उसका इंडस्ट्रियल यूज़ क्या है, बैक्टीरिया को हम लोग कैसे इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं, फंगस को हम लोग कैसे इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं, ये दोनों चीज़ों को अच्छे से पढ़ लेना है। साथ साथ ये भी पढ़ लेना है कि उसमें मोड ऑफ रिप्रोडक्शन क्या होता है, बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर, उसका मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, इनको भी ध्यान देना है। सबसे लास्ट टॉपिक जो इसमें हम आपको सजेस्ट करना चाहेंगे वो ये कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म हर जगह प्रेजेंट है, ये हम सब जानते हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म एग्रीकल्चर में कैसे प्रोड्यूस को डिग्रेड कर रहे हैं, यानी कि उसमें डिजीज़ क्या है या कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है सॉइल में हमारे लिए बेनिफिशियल है, हमारे लिए हार्मफुल है, इस चीज़ को थोड़ा सा देख लेना है। तो मेन टॉपिक क्या हो गया, degradation of agriculture produce by the bacteria. ये हो गया आपका section A, group A microbiology. दूसरा सेक्शन हमारा है, दूसरा ग्रुप है Plant Pathology. ये मेरे लिए भी काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक था और मेरे लिए आज भी फेवरेट है ये। बहुत से ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, खासकर हम लोग फंगस की बात करें तो वो किसानों के लिए या फसल के लिए बहुत ही फ्रेंडली होता है, और कुछ ऐसे होते हैं जो जस्ट इसके अपोजिट काम करते हैं, जैसे ट्राइकोडर्मा हो गया, तो ये सब क्या है आपका बेनिफिशियल फंगस है। और वही अगर हम लोग फ्यूजेरियम की बात करें, ऑल्टरनेरिया की बात करें, तो ये सब क्या है, उसके अगेंस्ट में काम करता है, मतलब डिजीज कॉजिंग, रूट रॉटिंग हो गया या लीफ ब्लास्ट हो गया, इन सब चीज़ों पे काम करता है, यानी कि वो उसको डिजीज़ के लिए है। तो दो इसमें सेक्शन है, एक तो आपको बेनिफिशियल पढ़ना है कि कौन सा फसल के लिए, किसान के लिए बेनिफिशियल है फंगस और कौन सा हार्मफुल है, और उसमें से ये भी देखना है कि जो हार्मफुल है वो पैथोजेनेसिस के लिए कौन सा एंजाइम इस्तेमाल करते हैं। यानी कि कोई फंगस मान लीजिए कि हार्मफुल है, डिजीज कॉजिंग है, तो कोई तो एंजाइम होगा जिसको इस्तेमाल करता होगा वो अपना पैथोजेनेसिस शो करने के लिए। तो enzyme used in pathogenesis for fungus, ये आपको पढ़ लेना है। दो डिजीज काफ़ी फेमस है, एक स्मट डिजीज, दूसरा रस्ट डिजीज। तो इन दोनों को आप अच्छे से पढ़ लें। स्मट डिजीज क्या है, इसका सिम्टम्स क्या है, कैसे इसको कंट्रोल करते हैं, रस्ट डिजीज क्या है, इसका सिम्टम्स क्या है, कंट्रोल कैसे करते हैं, इन दोनों डिजीज को आप पढ़ लें। कुछ पोस्टुलेट भी जरूर पढ़ लें, जैसे कि कोच पोस्टुलेट हो गया। डिजीज में मेनली हम लोग क्या पढ़ते हैं, उसका कॉजिंग एजेंट क्या है, वो कैसे स्प्रेड हो रहा है, उसके सिम्टम्स क्या हैं और उसे कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। कुछ कॉमन डिजीज है जो फेमस डिजीज भी है, उनको आप इन सब चीज़ों के लिए देख लें, जैसे कि wart disease in potato, white rust of crucifera, smut disease of wheat. और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट वायरस है जो प्लांट में लगता है, खासकर टोबैको प्लांट में, तो टोबैको मोज़ेक वायरस, इसका स्ट्रक्चर और इसका क्या असेंबलिंग है उसको ज़रूर पढ़ना है, स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। और बैक्टीरिया का भी सेल वॉल पढ़ना है, उसका बाउंड्री वॉल कैसा होता है, उसका अल्ट्रा स्ट्रक्चर क्या होता है, ये चीज़ें आप ज़रूर देख लें। तो ये हो गया ग्रुप बी के लिए। एक बार ब्रीफ कर देता हूँ, आप उसको मिला लीजिए। आपको पढ़ना है कि फंगस जो पैथोजेनेसिस के लिए यूज करता है उस एंजाइम का क्या नाम है, क्या रोल है, और हो सकता है वो एंजाइम हो, टॉक्सिन हो, तो जो भी टॉक्सिन और एंजाइम पैथोजेनेसिस के लिए यूज होता है फंगस के द्वारा, उसको डिटेल में पढ़ना है, यानी कि कैसे वो उसको स्प्रेड करता है, कैसे डिजीज को फैलाता है। इसके बाद दो खास डिजीज हमने बताया, स्मट डिजीज और रस्ट डिजीज।
इसका सिम्टम्स, कंट्रोल, स्प्रेडिंग, ये सब पढ़ लेना है। और कुछ कुछ और इंपॉर्टेंट डिजीज है जिसको शॉर्ट नोट्स के लिए भी पढ़ लें, जैसे कि wart disease in the potato, rust disease in crucifera, smut disease in wheat, और लास्ट में structure of bacterial cell wall, cell boundary and the structure of ultra structure of TMV, tobacco mosaic virus. At least इतना तो आपको पढ़ के जाना ही चाहिए एग्जाम से पहले। इसको रिवीजन कर लीजिए, आपने पूरा सिलेबस पढ़ा है एक साल से, अब ज़रूरत है बस एक बार रिवीजन करने का। तो मैं उसी खास टॉपिक की बात कर रहा हूँ जिसको आपको रिवीजन करके जाना चाहिए, जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। मतलब आप कुछ पढ़ें, सब पढ़ें ही पढ़ें, लेकिन कम से कम इसको ज़रूर पढ़ें, इसको छोड़ के ना जाए। अब सबसे लास्ट में सेक्शन सी एम्ब्रियोलॉजी। तो एम्ब्रियोलॉजी में हम लोग दो गैमेट की बात करते हैं, मेगा स्पोर और माइक्रोस्कोप। मेगा स्पोर क्या हो गया आपका फीमेल गैमेट, और माइक्रोस्कोप आपका हो गया मेल गैमेट। एंथर उसमें पढ़ेंगे हम लोग, और इसमें आप पढ़ेंगे मेगा स्पोर एक के बारे में। तो सबसे पहले डेवलपमेंट पढ़ना है कि development of anther, development of megaspore. Focus करेंगे आप डेवलपमेंट ऑफ मेगास्पोर पे कि कैसे मेगास्पोर बनता है। और जैसे ही आप फोकस करेंगे मेगास्पोर पे तो वही बाद में फर्टिलाइजेशन होगा, और फर्टिलाइजेशन के बाद बनेगा इंडोस्पर्म जो कि ट्रिप्लॉइड होता है। तो इंडोस्पर्म पे अच्छे से नोट्स तैयार करना है कि इंडोस्पर्म है क्या, वो कैसे डेवलप करता है, फर्टिलाइजेशन कैसे होता है उसमें। और उसी प्रोसेस में आप पढ़ेंगे Double Fertilization. जब पॉलिनेशन होता है, एक एंथर जो है स्टिग्मा पे आके गिरता है तो ट्यूब बनाता है, और ट्यूब बनाने के बाद उसमें दो न्यूक्लियस होते हैं। एक न्यूक्लियस पहले जो है फ्यूज करता है एक के साथ, पहला फर्टिलाइजेशन, और दूसरा न्यूक्लियस फ्यूज करता है पोलर न्यूक्लियस के साथ, दूसरा फर्टिलाइजेशन। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, Double Fertilization. इसको डिटेल में आप पढ़ लें, उसका नोट्स बना लें। और Double Fertilization के वजह से पहले से पोलर न्यूक्लियाई दो होता है और एक न्यूक्लियाई और जाके कितना हो गया, तीन हो गया, और वही बाद में डेवलप करके बनता है इंडोस्पर्म, इसीलिए इंडोस्पर्म ट्रिप्लॉइड होते हैं। अब आ गया डेवलपमेंट ऑफ फ्रूट पे, नेक्स्ट जनरेशन की बात करेंगे हम लोग। तो कुछ फ्रूट होते हैं जो बिना फर्टिलाइजेशन के ही डेवलप कर जाते हैं, और कुछ फ्रूट ऐसे होते हैं जो फर्टिलाइजेशन के बाद डेवलप करते हैं। एपोमिक्सिंग क्या है, पार्थेनोकार्पी क्या है, और क्या हम लोग टिश्यू कल्चर कर सकते हैं इसका, anther tissue culture, anther culture कैसे करते हैं, ये सब भी पढ़ लेना है। और ना सिर्फ हम लोग टॉपिक की बात करेंगे, बल्कि मैं टॉपिक को एक्सप्लेन भी कर दूंगा कि उसमें क्या लिखा जा सकता है, क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक के अंदर सब टॉपिक्स हैं, वो सब हम लोग डिस्कस करेंगे। पेपर थर्ड में ग्रुप सी है एम्ब्रियोलॉजी, और उसमें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है Double Fertilization, जो खास टॉपिक है इस बार के लिए, तो आप इसको ज़रूर पढ़ें। मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर रहा हूँ कि Double Fertilization है क्या, और जैसे आप Double Fertilization पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि उसमें कौन-कौन सा टॉपिक, सब टॉपिक आपको अच्छे से पढ़ लेना चाहिए। तो जैसे हम लोग Double Fertilization की बात करते हैं फ्लावर में, तो फ्लावर में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कौन से हैं, दो ऑर्गन हैं, एक तो इसका एंथर ये वाला पोर्शन पूरा स्टामिन हो गया, और दूसरा क्या हो गया इसका, ये वाला पोर्शन जो मेन पोर्शन है जिसको आपको अच्छे से पढ़ना है। इसी से सारे क्वेश्चन रहेंगे, ज्यादातर क्वेश्चन। इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कार्पेल कहते हैं पूरे को, या हम लोग इसको गाइनोशियम कहते हैं, यानी कि फीमेल पार्ट है पूरा। इस फीमेल पार्ट में तीन पार्ट होते हैं, पहला होता है स्टिग्मा, दूसरा होता है स्टाइल और तीसरा होता है ओवरी। ये पोर्शन जहां आके एंथर आएगा और ये स्टाइल और ये पूरा ओवरी होता है। इस तीन पोर्शन में से इस पार्ट पर फोकस करिए। ये जो ओवरी वाला पार्ट है इसमें कुछ खास बातें हैं। खास बातें क्या है, इसमें सेवन सेल है, one two three four five six, और ये एक कंप्लीट सेल है, लेकिन इसमें टोटल आठ न्यूक्लियस होते हैं, one two three four five six seven eight. जो रेड कलर का न्यूक्लियस हम दिखा रहे हैं वो पार्टिसिपेट करेगा रिप्रोडक्शन में, फर्टिलाइजेशन में। इस पूरे को हम लोग कहते हैं एम्ब्रियो सेल, और ये हो का बीच का पोलर न्यूक्लियाई, और ये हो गया आपका एग सेल। इस पोलर न्यूक्लियाई और एग सेल का खास रोल है, इंपॉर्टेंट रोल है फर्टिलाइजेशन में। तो सबसे पहला इवेंट क्या हुआ, एंथर यहाँ आके पोलन सेक यहाँ पे आया, एक पोलन ग्रेन यहाँ पे आया। सबसे पहला इवेंट क्या हुआ, एक पोलन ग्रेन यानी कि कहीं से एक मेल गैमेट आकर यहाँ पे अटका। कहाँ पे, स्टिग्मा पे। तो स्टिग्मा पे पोलन अब करेगा क्या, ट्यूब बनाएगा। इसको आना कहाँ तक है, यहाँ तक आना है। फर्टिलाइजेशन के लिए उसको यहाँ टच करना पड़ेगा। अब ट्यूब ग्रो करना शुरू करता है, इसको हम लोग पोलन ट्यूब कहते हैं। जो ग्रो कर रहा है उसको हम लोग क्या कर रहे हैं, पोलन ट्यूब कर रहे हैं। अब इस पोलन ट्यूब में दो न्यूक्लियस होते हैं, एक को हम लोग जेनरेटिव न्यूक्लियस कहते हैं और दूसरे को हम लोग ट्यूब न्यूक्लियस कहते हैं। यानी कि वो एक वो जो जाके रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करेगा और दूसरा वो जो ट्यूब को ग्रो करने में मदद करेगा। अब ये दोनों आ रहे हैं आगे, आने के बाद इसको यहाँ पे आना है। तो ये जो ट्यूब न्यूक्लियस है वो तो खत्म हो जाएगा क्योंकि ट्यूब का पर्पस पूरा हो गया। बचेगा कौन, जेनरेटिव, और वो जेनरेटिव फिर जो है दो न्यूक्लियस में डिवाइड हो जाएगा, और यही दो न्यूक्लियस जो है मेल गैमेट कहलाता है। और यही मेल गैमेट जो दो न्यूक्लियस बना, अब ये प्रोसेस करेगा किसके लिए, फर्टिलाइजेशन के लिए। तो पहला न्यूक्लियस जो है, ट्यूब का काम खत्म हो जाएगा तो ट्यूब वाला न्यूक्लियस खत्म हो जाएगा, यहाँ से डिजनरेट कर जाएगा, अब उसका फंक्शन ही नहीं है, ट्यूब का ग्रो करना बंद हो गया। तो अब ये दोनों न्यूक्लियस जो है ये डिजनरेट करके खत्म हो जाएगा। ये क्या हो गया, डिजनरेट हो गया, खत्म हो गया। अब ये दोनों न्यूक्लियस आ गए यहाँ पर। अब आगे बढ़ेंगे तो सबसे पहला क्या होगा, ये इसके साथ और ये इसके साथ फर्टिलाइजेशन करेगा। तो दो बार फर्टिलाइजेशन हुआ ना, पहला फर्टिलाइजेशन यहाँ एक न्यूक्लियस का एक सेल के साथ फर्टिलाइजेशन होना, और यही मेन फर्टिलाइजेशन है जो जायगोट बनाएगा।
और दूसरा ये, ये क्या था, पोलर न्यूक्लियाई। इस पोलर न्यूक्लियाई का इस मेल गैमेट के साथ फर्टिलाइजेशन होना, ये बनाएगा बाद में इंडोस्पर्म। तो एक इंपॉर्टेंट टर्म यहां से आया, आपको पढ़ना है अच्छे से, इंडोस्पर्म क्या है, इंडोस्पर्म कैसे डेवलप करता है, उसका फ्यूचर क्या है। एक इंडोस्पर्म पढ़ना है, एम्ब्रियो सेक पढ़ना है पूरा, किस किस तरह का एम्ब्रियो सेक होता है। अब ये जो यहां से इंटर किया, इसमें और भी तरीके हैं इंटर करने का, हो सकता है यहाँ से इंटर करता, हो सकता है यहाँ से इंटर करता, और ये अभी हम जो दिखा रहे हैं वो यहाँ से इंटर कर रहा है। तो कई तरह के एम्ब्रियो सेक भी होते हैं कि कैसे वो इंटर करेगा, कैसे डेवलप करेगा। ये भी एक टॉपिक हुआ, आपको ये भी पढ़ना है, टाइप ऑफ एम्ब्रियो सेक किस तरह के होते हैं, वो डेवलप कैसे करते हैं। अब फर्टिलाइजेशन हो गया दोनों, पहला फर्टिलाइजेशन मेल गैमेट हो गया, फ्यूज कर गया एक सेल के साथ, ये मेन फर्टिलाइजेशन हुआ, इससे जाइगोट बनेगा। तो एक फर्टिलाइजेशन यहाँ और एक फर्टिलाइजेशन यहाँ कंप्लीट हो गया। ये है आपका Double Fertilization. Double Fertilization होने के बाद यहाँ तो हो गया थ्री एन, यानी कि अब यहाँ पे तीन न्यूक्लियस है जो इंडोस्पर्म बनाएगा, और ये हो गया टू एन जो कि आपका जाइगोट है। एक हो गया थ्री एन इंडोस्पर्म और दूसरा हो गया आपका जाइगोट जो कि टू एन होता है, यानी कि दो ही यहाँ न्यूक्लियस हुआ ना, टू सेट हुआ क्रोमोसोम का, हाफ हाफ, और यहाँ पे तीन सेट हो गया, तो ये थ्री एन हो गया। तो इसी को कलेक्टिवली हम लोग क्या कहते हैं, Double Fertilization इन प्लांट।